हे एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Home Creativity with Suchi में और मैं हूँ सुचित्रा। तो कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ paneer makhani की recipe. तो इस tasty क्रीमी फ्लफ़ी ग्रेवी को मैंने कैसे बनाया है ये तरीका मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी और आप भी इसे घर में बहुत ही आसानी से झटपट रेडी कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ तैयारियां मैंने पहले करके रखी हैं, जैसा कि आप अभी देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे कि मैंने बहुत सारे टमाटर कट किए हैं, प्याज है, लहसुन अदरक भी है, कुछ हरी मिर्चें भी आपको दिख रही होंगी। तो ये सारी तैयारियां पहले से आपको करनी पड़ेंगी। जैसे ही आप इस recipe को बनाना स्टार्ट करेंगे तो पहले से आप तैयारी करके रखेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ मेरे इस कुकिंग ब्लॉग में। Paneer makhani की इस tasty ग्रेवी को बनाने के लिए मैंने लिया है चार टमाटर और एक प्याज, तो उसको मैंने मोटा-मोटा चॉप कर लिया है। ये है कुछ आलमंड्स। अगर आपके पास काजू है तो आप काजू डाल दीजिए इतनी ही क्वांटिटी में। और उसके बाद कुछ लहसुन के दाने छीलने हैं, दो तीन हरी मिर्च ले लीजिए। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो मिर्ची कम कर सकते हैं। वैसे ये तीखी वाली मिर्च नहीं है इसलिए मैंने दो तीन ले ली है। और एक इंच टुकड़ा अदरक। ये है बटर, ऑफ कोर्स बटर जाएगा क्योंकि paneer makhani की recipe है। और थोड़ा सा तेल, क्योंकि बटर डायरेक्ट अगर हम डालेंगे तो वो जलने लगता है, तो थोड़ा सा तेल डालें, साथ में बटर। तो पहले ग्रेवी के लिए मैं इन सबको हल्का सा रोस्ट करूँगी। तो मैंने बटर में दालचीनी के टुकड़े दे दिए हैं, दो लौंग, चार पांच काली मिर्च, एक हरी इलायची। और इसके साथ मैंने जितने भी ये मसाले मैंने काट के जो तैयार किया था, जो प्याज टमाटर, ये सब मैं ऐसे ही डाल दूंगी, हल्का सा सौटे करके इसे ढक के पकाऊंगी। तो ये हमारी ग्रेवी का बेस है और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है। और यही इसमें जो तैयारी में टाइम लगता है वो यही एक टाइम लगता है, क्योंकि इसे पहले हम आराम से पकाएंगे और फिर ठंडा करेंगे। तो भून लिया और ढक के छोड़ दिया, करीब चार से पाँच मिनट तक छोड़ देना है और फिर इसको हम पीस लेंगे। तो एकदम स्मूथ फाइन पेस्ट बनाएं और चाहे तो इसे छान भी सकते हैं। अब ले लिया है मैंने बटर और साथ में मैंने डाल दिया है आधी चम्मच हल्दी और लाल मिर्च। तो यहाँ पे आप कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करें, एक चम्मच दे दें ताकि रेड कलर आ सके।
और अगर तीखी पसंद करते हैं ग्रेवी तो थोड़ी सी जो तीखी वाली मिर्ची है वो डाल दें, लेकिन ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि paneer makhani की जो ग्रेवी होती है वो थोड़ी सी स्वीट होती है, थोड़ी सी मीठी होती है। बट ये आप पे डिपेंड करता है कि आपकी चॉइस क्या है, आप इसे थोड़ा सा तीखा बना सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। तो इसके साथ ही मैंने पिसा हुआ पूरा मसाला जो था वो मैंने ऐड कर दिया है और साथ में डाल दिया है टेस्ट के हिसाब से नमक। अब इसे हमें कुछ नहीं करना है, स्लो फ्लेम करके आ, इसे आराम से पकाते रहना है। तो इसको पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा। और जितने में हमने टमाटर डाले थे ना, तो उसकी खटास को बैलेंस करने के लिए एक चौथाई चम्मच चीनी ऐड करेंगे। तो इसके बाद हम इसमें मलाई वाला दूध भी डालेंगे। अगर आपके पास क्रीम है पैकेट वाला तो वो डाल दीजिए, घर की बनी हुई ताज़ी मलाई है वो डाल दीजिए। ये आप पे डिपेंड करता है कि आपके पास क्या अवेलेबल है। तो चूँकि इस पर हम क्रीमी दूध भी डालेंगे तो इसलिए ज़्यादा चीनी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है हमारा जो paneer का था पीसेस वो। तो इसको मैंने आज फ्राई नहीं किया है, मैंने ऐसे ही ऐड कर दिया है। आप चाहे तो बटर में इसे हल्का सा सौटे करके और फिर ऐड कर दें। और इसके बाद देखिए इसके, इसको हमें पकाना है। चूँकि हमने ग्रेवी को पहले भी आ, पकाया हुआ है तो इसे ज़्यादा देर नहीं लगेगी। साथ में ऐड कर देंगे हम आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, कोई भी गरम मसाला आप ले सकते हैं जो भी आपके पास है। और आराम से इसे हिलाते हुए धीमी धीमी आंच पे पकाते जाना है जब तक इसमें से एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। जब इसे हम पका रहे हैं तो इसमें हम थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद इस, इसका कलर जो है आप देखेंगे कि बहुत ही खूबसूरत रेड रेड कलर आने लगेगा, क्योंकि इसमें टोमेटो का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है और कश्मीरी लाल मिर्च आप देंगे तो इससे बहुत ही सुंदर धीरे धीरे कलर चेंज होगा। अब बारी है इसमें मलाई डालने की। तो दूध वाली मलाई होती है या क्रीम आपके पास रेडीमेड है, जो भी है आप इसमें डाल दीजिए आधी छोटी कटोरी। और उसके साथ भी हमें इसे एक दो मिनट और पकाएंगे, फिर डाल देंगे कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके। अभी देखिए इसका कलर काफ़ी बदलता जा रहा है और ग्रेवी भी गाढ़ी और फ्लफ़ी होती जा रही है। तो पानी ज़्यादा ना डालें, जैसे आप टमाटर का पेस्ट डालते हैं तो ग्राइंडर में अगर मसाला लगा है तो उसमें ही आप आधा कप पानी डाल के और उसे अच्छी तरह मिला के आप इसके साथ पका लीजिए। इस करी को मैंने 10 से 12 मिनट चलाते हुए पकाया है और ज़्यादा देर नहीं लगती है इस करी को बनने में। ये देखिए अब ये बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो गर्मा गर्म पराठे, रोटी या नान के साथ इसे सर्व करिए और अपने फैमिली के साथ मज़ा लीजिए इस tasty डिश का। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी, मेरा बनाने का तरीका कैसा लगा।
और अगर अच्छी लगे recipe तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलती हूँ अपने नए एक इंटरेस्टिंग ब्लॉग में। Till then tata, stay safe.